नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका आपके अपने channel Ravi study IQ GK two पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भारत के जो राष्ट्रीय उद्यान हैं उससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। मैंने आपके लिए सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड लिए हैं, तो अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ये टॉपिक आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस टॉपिक से चाहे वह फिर रेलवे हो, एसएससी हो, डिफेंस एग्जाम हो या कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम हो, इस टॉपिक से क्वेश्चन कहीं ना कहीं से पूछे ही जाते हैं। तो इस टॉपिक को आप पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, यह आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज के हमारे टॉपिक से। इससे रिलेटेड सबसे पहले हम एक जनरल इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं कि राष्ट्रीय उद्यान होता क्या है। तो भारत सरकार के पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के मुताबिक national park वह संरक्षित क्षेत्र होता है जिससे संबंधित राज्य सरकार द्वारा पारिस्थितिक, पशु पक्षी, वनस्पति, भू आकृति, जैव संरचना के महत्व, संरक्षण तथा प्रकाश से उद्देश्य से संरक्षित किया जाता है। यहाँ मैं आपको बता देता हूँ, अक्सर ही बहुत ही ज़्यादा यह डाउट रहता है राष्ट्रीय उद्यान के बारे में और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के बारे में। तो यहाँ पे आप एक बात नोटिस कर लीजिए, जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती हैं ये थोड़ा कम प्रोटेक्टेड होती हैं राष्ट्रीय उद्यान के मुकाबले। इसका मतलब यह हुआ किसी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को राष्ट्रीय उद्यान में तो बदला जा सकता है, लेकिन किसी राष्ट्रीय उद्यान को दोबारा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में नहीं बदला जा सकता है। यह किस एक्ट के अंतर्गत आते हैं? तो जो वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 है, यह इसके अंतर्गत आते हैं, जिसे राज्य सरकार को national park घोषित करने की शक्ति देता है। राज्य सरकार घोषित करता है, लेकिन जो अंतिम मंजूरी देता है वह केंद्र सरकार देता है। यह बात आप याद रखिएगा, राज्य सरकार केवल यहाँ पे घोषित करेगा और केंद्र सरकार से फिर मंजूरी लेगा। दोस्तों, बात करें यदि पहले national park की, तो वर्ष 1936 में हैली national park को सबसे पहले national park के रूप में स्थापित किया गया था और इस national park को अब हम जिम कॉर्बेट national park के नाम से भी जानते हैं, जो कि उत्तराखंड में स्थित है। तो चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज के हमारे प्रश्नों में। आज का पहला प्रश्न है, वर्तमान भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा टोटल राष्ट्रीय उद्यान है 106 2023 के अंतर्गत। दूसरा क्वेश्चन है, नामीबिया से आठ चीते विशेष विमान से भारत के किस राष्ट्रीय उद्यान में लाए गए हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कूनो राष्ट्रीय उद्यान में। और ये कहाँ पड़ता है फ्रेंड्स? तो ये पड़ता है एमपी में। याद रखिएगा कहाँ पड़ता है, एमपी में। आठ चीतों में आप मुझे ये बताइएगा कितने मेल थे और कितने फीमेल थे, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान का क्या नाम है? तो इसका राष्ट्रीय उद्यान का नाम है हैली राष्ट्रीय उद्यान, जिसे अब जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान के नाम से जाना जाता है। 1936 में स्थापित किया गया था और यह उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अपना वन्य जीव संरक्षण अधिनियम यानी कि वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट किस वर्ष में बनाया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ में। दोस्तों 1972 में स्टॉकहोम समझौता हुआ था, जिसके अंतर्गत भारत सरकार के ऊपर दबाव आया था कि वह भी एक अपना संरक्षण अधिनियम लेकर आए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बब्बर शेर एशियाटिक लॉयन कहाँ पाया जाता है? तो ये कहाँ पाया जाता है? यह पाया जाता है गिर राष्ट्रीय उद्यान में, जो कि कहाँ पे है? गुजरात में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा Hemis high altitude national park, जो कि लद्दाख में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स साउथ बट्टन द्वीप राष्ट्रीय उद्यान, जो कि अंडमान निकोबार पर है। चलिए आप मुझे यह बताइए, यह अंडमान निकोबार के किस द्वीप में है? कार निकोबार में है, साउथ निकोबार में है, मिडिल निकोबार में है? ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में है और रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान जो कि राजस्थान में है, निम्नलिखित में से किसके लिए सुरक्षित स्थान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बाघ के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में बारह राष्ट्रीय उद्यान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो मैं आपको कई बार बता चुका हूं ये कहाँ स्थित है, उत्तराखंड में, और इसे हैली National park के भी नाम से जाना जाता था, जो कि 1936 में स्थापित किया गया था पहला राष्ट्रीय उद्यान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रॉयल बंगाल टाइगर कहाँ पाया जाता है? तो ये पाया जाता है सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान में। और आपको यह भी पता होना चाहिए, ये जो राष्ट्रीय उद्यान है ये यूनेस्को में भी रजिस्टर्ड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, बक्सा National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्र किला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगोत्री National park कहाँ है? तो गंगोत्री के नाम से ही पता लगता है कहाँ है, उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का एकमात्र तैरता राष्ट्रीय उद्यान केबुल लामजाओ National park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर में। और ये जो राष्ट्रीय उद्यान है, यहाँ जो छोटे छोटे द्वीप तैरते हैं इन्हें माजुली द्वीप कहते हैं, जो कि दुनिया में और कहीं नहीं पाए जाते। और ये किस नदी पर है? तो ये ब्रह्मपुत्र नदी पर है। ठीक है, ये आप याद रखिएगा, माजुली द्वीप और ब्रह्मपुत्र नदी पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी समुद्री राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडमान निकोबार में। ये दोस्तों अपने कोरल के लिए बहुत ही ज़्यादा फेमस है। कोरल रीफ आपने पढ़ा होगा, ये अपनी कोरल रीफ के लिए फेमस है। चलिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि भारत में और कहाँ-कहाँ कोरल पाया जाता है। अंडमान निकोबार में तो पाया ही जाता है, और कहाँ-कहाँ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नामदफा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रायमोना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजाजी National Park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संगाई हिरण, नाचता हुआ हिरण जिसके जाना जाता है, यह कहाँ पाया जाता है? तो यह पाया जाता है केबुल लामजाओ National Park, जो कि कहाँ पे है? मणिपुर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1970 में भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान हेली राष्ट्रीय उद्यान का नाम बदलकर क्या कर दिया गया? तो कर दिया गया जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान, और ये कहाँ पे है? उत्तराखंड में है। 1936 में इसे स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओरांग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा असम। असम में हमने और कौन कौन से देखे थे? काजीरंगा देखा था और मानस भी असम में स्थित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? काजीरंगा। अभी मैंने आपको बताया ये कहाँ पे है? असम में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्री वेंकटेश्वर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खीर गंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है हिमाचल प्रदेश में। आपको पता होगा खीर गंगा ट्रैक सैलानियों के लिए काफी आकर्षण का केंद्र रहता है खीर गंगा ट्रैक, और ये कहाँ है? हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैडल पीक National Park कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है अंडमान निकोबार में। ठीक है, अंडमान निकोबार में। मरुगवामी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरहोल या इसे कहीं कहीं नागरहोले भी बोल दिया जाता है, राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है कर्नाटका में। इटंकी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है नागालैंड में इटंकी राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। पखुई वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ध्यान दीजिएगा ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, यानी कि वन्यजीव अभ्यारण्य है, तो ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में एक और राष्ट्रीय उद्यान है पक्के राष्ट्रीय उद्यान, जो कि काफी ज्यादा फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नियोरा वैली National Park कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल, यानी कि पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स असम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो आप सबको पता है नंदा देवी श्रेणी कहाँ पर है, तो ये है उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कावला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोहिला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान यहाँ के बाघों के लिए काफी ज्यादा फेमस है। यहाँ पे आप बांदीपुर National Park को देख पा रहे होंगे, ये स्थित है कर्नाटका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनाईमुडी शोला राष्ट्रीय उद्यान या अनामुदी शोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है केरल में। अनाईमुड़ी जो श्रेणी है वो दक्षिण भारत की सबसे ऊंची श्रेणी है और यहीं पे ये राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंगारी लीला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंबलबाड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो राइट इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुंदरबन National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है पश्चिम बंगाल में और ये फेमस है बंगाल टाइगर्स के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, North Button Island National Park कहाँ स्थित है? तो ये है अंडमान निकोबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पिन घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुंगभद्रा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटका में। तुंगभद्रा नदी आपने सुना ही होगा। आप मुझे यह बताइएगा कि यह किसकी सहायक नदी है, किस नदी की सहायक नदी है तुंगभद्रा, जो कि कर्नाटका में बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नंदनकानन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है उड़ीसा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जल्दापारा National park कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, South Button Island National Park कहाँ स्थित है फ्रेंड्स? तो इसका राइट आंसर है अंडमान निकोबार में South Button Island National Park स्थित है। देखिए जितने मरीन National park हैं वो मोस्टली 80 से 90 परसेंट अंडमान निकोबार में ही स्थित रहते हैं। कुछ हैं जैसे मन्नार की खाड़ी वाला हो गया या कच्छ वाला हो गया, ये गुजरात में स्थित है और ये तमिलनाडु के नीचे साइड में स्थित है। बाकी लेकिन 80 से 90 परसेंट अंडमान निकोबार में ही स्थित रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नामेरी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुल्तानपुर झील अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? देखिएगा ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, तो ये स्थित है हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Rani Jhansi marine national park कहाँ स्थित है? तो यहाँ पे देखिए मरीन National park आ गया, ये स्थित है अंडमान निकोबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौलिंग National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स अरुणाचल प्रदेश में। आगे बढ़ने से मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा। हमारी जो 2023 की करंट अफेयर eBook है, जिसे Ravi current affairs eBook कहते हैं, इसमें जनवरी 2022 से लेकर के दिसंबर 2022 तक के सारे ही इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड क्वेश्चन जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं, हम लोगों ने संकलित किए हैं। यदि आप इसे परचेस करना चाहते हैं तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, या फिर आप डायरेक्ट हमारी eBook Website है जो है W W W dot Ravi books P D F dot com से जाके भी इसे परचेस कर सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं हमारे अगले प्रश्नों की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजय राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानस National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स असम में। असम में और कौन कौन से थे? काजीरंगा था, एक और था मैंने आपको बताया, उसका नाम आप मुझे लिखिएगा।
ऐसा करिए आप असम के जितने national park हैं उन सारों के नाम आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागार्जुन सागर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश में। चलिए आप मुझे ये बताइएगा नागार्जुन जो डैम है वो किस नदी पर बनाया गया है? ठीक है, आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो गुरु घासीदास छत्तीसगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फूलों की घाटी यानी कि valley of flowers national park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है उत्तराखंड में। इसे साइलेंट वैली से कंफ्यूज मत करिएगा, साइलेंट वैली केरल में है और ये फूलों की घाटी है यानी कि वैली ऑफ फ्लावर्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलेसर National Park कहाँ स्थित है? तो राइट आंसर है हरियाणा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरुमारा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वेस्ट बंगाल यानी कि पश्चिम बंगाल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माथी केत्तान शोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है केरल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागरहोले राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हजारीबाग राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? तो आपने देखा होगा हजारीबाग झारखंड की पहाड़ियां हैं और ये यहीं पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सलीम अली National Park कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिब्रू साइखोवा National Park कहाँ स्थित है? तो डिब्रू साइखोवा स्थित है असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोविंद पशु विहार National Park कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर है उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भगवान महावीर उद्यान या राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा गोवा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुगामल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है केरल में, और पेरियार नदी के किनारे ही ये वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वसंता National Park कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पलामू बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है झारखंड में। झारखंड में अभी हमने एक और देखा था, कौन सा देखा था? हजारीबाग राष्ट्रीय उद्यान झारखंड में भी स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमेश्वर वन्यजीव अभ्यारण्य यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंबादुम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो स्थित है केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
मिडिल बटन या मध्य बटन द्वीप राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो नाम से ही पता लग रहा है, ये स्थित है अंडमान निकोबार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रेट हिमालयन National park, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसे भी यूनेस्को की लिस्ट में शामिल किया गया है, काजीरंगा भी और ग्रेट हिमालयन National park भी। तो ये कहाँ पर स्थित है? ये है हिमाचल प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोरीवली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो आपने बोरीवली का नाम सुना होगा, ये वहीं स्थित है जहां आप सोच रहे हैं, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दाचिगाम वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है दाचीगाम जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये तो रिपीट क्वेश्चन हो गया, ये स्थित है असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेमिस हाई National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा लद्दाख में। और जो हेमिस हाई है ये सबसे बड़ा National park भी है। क्या है? सबसे बड़ा National park कौन सा है? हेमिस हाई National park है। चलिए आप मुझे बताइएगा सबसे छोटा National park कौन सा है कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पापीकोंडा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, पर कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है झारखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मांडला प्लांट फॉसिल राष्ट्रीय उद्यान यानी कि जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है मध्य प्रदेश में, और ये इकलौता जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है, ये भी आप याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताडोबा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोकरेक National park कहाँ पर स्थित है? कौन सा? नोकरेक National park कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है मेघालय में। साइलेंट वैली नेशनल उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो मैंने आपको बताया था ये कहाँ स्थित है, केरल में। और फूलों की घाटी यानी कि वैली ऑफ फ्लावर्स स्थित है उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो सरिस्का स्थित है राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदोली राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है छत्तीसगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कूनो राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। और यहीं पर नामीबिया से आठ चीते मंगाए गए थे, ठीक है, ये आप याद रखिएगा, कूनो राष्ट्रीय उद्यान इंपॉर्टेंट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लैक बक National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है गुजरात। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल पखराम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है मेघालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरोही National park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मणिपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बन्नेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है कर्नाटक, याद रखिएगा कर्नाटक। नेक्स्ट क्वेश्चन है।
फावंगपुई राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स महाराष्ट्र। एक हमने और देखा था संजय राष्ट्रीय उद्यान, ये कहाँ पे स्थित था? मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसे कान्हा किजली राष्ट्रीय उद्यान भी बोलते हैं। ये स्थित है मध्य प्रदेश में और मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान है। आप इनकी जो संख्या है मुझे बताइएगा, सबसे ज्यादा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में तो है, लेकिन कितने हैं ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा हरियाणा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवेगांव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र में। दोस्तों यदि आपको हमारा कंटेंट और क्वेश्चन की क्वालिटी अच्छी लगती है तो आप इस वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोंगर वाइलेम वन्यजीव अभ्यारण्य यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेघालय। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कावला वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुरलेन राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मिजोरम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेजर्ट National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है राजस्थान में, जो थार का मरुस्थल है उसी के अंतर्गत ये डेजर्ट National park आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो सिमलीपाल कहाँ पड़ता है? उड़ीसा में, और ये वहीं स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केबुल लामजाओ National park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है मणिपुर में, और यह किसके लिए फेमस है? अपने तैरते हुए द्वीपों के लिए फेमस है Keibul Lamjao national park. Next question है फ्रेंड्स, डाम्पा अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चंदोली National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है झारखंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुगामल National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में गुगामल National park स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बल्फाक्रम National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है मेघालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुरलेन National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स मिजोरम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तंसा वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुदुमलाई अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैंपबेल बे National park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अंडमान निकोबार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वन विहार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंचनजंगा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो आप सबको पता है कंचनजंगा कहाँ पड़ती है, ये पड़ती है सिक्किम में और ये राष्ट्रीय उद्यान वहीं स्थित है। कंचनजंगा जो है वो भारत की कौन से नंबर की सबसे ऊंची चोटी है, ये आप मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चिल्का अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो चिल्का झील के किनारे ही ये बसा हुआ है और ये स्थित है उड़ीसा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृगवाणी National park कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है तेलंगाना में। ठीक है, याद रखिएगा तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अबोर या अबोहर वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर है पंजाब में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्लाउडेड तेंदुआ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स त्रिपुरा में। ये काफी बार पूछा गया है अलग-अलग एग्जामों में, तो आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुद्रसागर झील राष्ट्रीय पार्क कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश में। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताइएगा कि ये जो रुद्रसागर झील है ये किस नदी पर बनी हुई है, कमेंट बॉक्स में आप बताएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुइंडी National park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंदिरा गांधी या अन्नामलाई राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो अन्नामलाई श्रेणी कहाँ पर स्थित है? तमिलनाडु में स्थित है। अन्नामलाई, मुद्दुमलाई, पंचमलाई, ये सब तमिलनाडु की कुछ महत्वपूर्ण श्रेणियां हैं पूर्वी घाट की, ये आपको याद होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मन्नार की खाड़ी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो मैंने आपको बताया था ये स्थित है तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कासु ब्रह्मानंद रेड्डी National park कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है तेलंगाना में। आप चलिए मुझे ये बताइएगा, ये जो कासु ब्रह्मानंद रेड्डी हैं ये कौन थे, इतने फेमस क्यों हैं कि इनके नाम पे National park का नाम रख दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोरुमरा National park कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुंभलगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो कुंभलगढ़ का किला आपको पता है राणा सांगा ने बनवाया था, और चीन की दीवार के बाद दूसरे नंबर के सबसे बड़ी जो दीवार है वो कुंभलगढ़ किले की ही है और ये स्थित है राजस्थान में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाखाल वन्यजीव अभ्यारण्य यानी कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर स्थित है? तो ये स्थित है तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मथिकत्तन शोला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है फ्रेंड्स केरल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुक्सा टाइगर रिजर्व कहाँ पर स्थित है? टाइगर रिजर्व है, याद रखिएगा क्या है, टाइगर रिजर्व है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पश्चिम बंगाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेंच राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजबाड़ी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? इसका राइट आंसर है त्रिपुरा में। देखिए नॉर्थ ईस्ट के जितने भी राष्ट्रीय उद्यान, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हैं, आपको ये बिल्कुल एकदम कंठस्थ होने चाहिए क्योंकि नॉर्थ ईस्ट से सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाल्फाक्रम National park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मेघालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर हरीना वनस्थली National Park कहाँ पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर है तेलंगाना में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो सतपुड़ा रेंज कहाँ पड़ती है? ये मध्य प्रदेश में पड़ती है। नर्मदा नदी के किनारे ये पूरी रेंज पड़ती है और ये मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंसी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नोकरेक National Park कहाँ स्थित है? तो नोकरेक कहाँ स्थित है? मेघालय में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजस्थान में केवलादेव, और इसे भरतपुर वाइल्ड बर्ड सेंचुरी के नाम से भी जाना जाता है। भरतपुर बर्ड सेंचुरी, इसे एक और नाम से जाना जाता है, घाना के नाम से भी इसे जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? भितरकनिका राष्ट्रीय उद्यान स्थित है उड़ीसा में, और ये किस लिए फेमस है? तो जो ऑलिव रिडल टर्टल्स होते हैं, ऑलिव रिडल्स कछुए होते हैं, उनके लिए ये फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है तमिलनाडु में। चलिए दोस्तों, बढ़ते हैं आज के हमारे आखिरी और लास्ट क्वेश्चन की ओर। लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश में। कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में। दोस्तों, मैंने आपके लिए दो टेस्ट क्वेश्चन भी रखे हैं। यदि आपने पूरे सेशन को बहुत ही अच्छे तरीके से और सारे क्वेश्चन को सीरियसली अटेम्प्ट किया होगा तो आप उनके आंसर बड़ी ही आसानी तरीके से दे पाएंगे। तो देखते हैं आपके टेस्ट क्वेश्चन। पहला टेस्ट क्वेश्चन है, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? ऑप्शन है उत्तराखंड, मेघालय, उड़ीसा या तमिलनाडु। सेकंड क्वेश्चन है आपका, राजाजी National Park कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है तेलंगाना, उत्तराखंड, महाराष्ट्र या त्रिपुरा। आप इनके आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।